Welcome back once again to our new video. तो इस वीडियो में हम लोग एक ऐसे टॉपिक के बारे में बात करें जिसमें बहुत लोगों को कंफ्यूजन होता है। आप लोग incognito mode यूज़ करते होंगे, कुछ आपको प्राइवेट सर्च करना होता होगा या फिर कुछ ऐसा सर्च करना होता है जो आप चाहते होंगे कि वो हिस्ट्री में सेव ना हो, तो आप क्या करते हैं, तो आप incognito mode का यूज़ करते हैं। लेकिन आपको क्या पता है, आप जो incognito mode में सर्च करते हैं वो हिस्ट्री सेव होता है, वो डीएनएस में सेव होते जाता है। तो इससे क्या होगा, इससे ये होगा कि अगर किसी को भी टेक्निकल नॉलेज है तो वो आपकी हिस्ट्री को आराम से वापस ले सकता है और देख सकता है आप क्या आपने incognito mode पर सर्च किए थे। तो इस वीडियो में हम लोग देखेंगे किस तरह से उस हिस्ट्री को हम लोग देख सकते हैं और ये भी देखेंगे अगर हम लोग उस हिस्ट्री को देख सकते हैं तो उसे क्लियर कैसे करें। तो मैं आपको दो मेथड बताऊंगा क्लियर करने का। तो सबसे पहले देख लेते हैं किस तरह से हम अपने incognito mode की हिस्ट्री को देखें। तो चलिए चलते हैं अपने डेस्कटॉप स्क्रीन पे और देखते हैं किस तरह से इसे परफॉर्म करते हैं। तो हम लोग आ गए हैं अपने डेस्कटॉप स्क्रीन पे। डेस्कटॉप स्क्रीन पे आने के बाद हम लोग को क्या करना है तो चलिए देख लेते हैं। तो सिंपली हम लोग को अपने कमांड प्रॉम्प्ट को ओपन कर लेना था। तो चलिए हम लोग अपने कमांड प्रॉम्प्ट को ओपन कर लेते हैं, यानी कि हम लोग को सीएमडी को ओपन कर लेना। तो हम लोग यहाँ पे सीएमडी लिखते हैं तो आप लोग को यहाँ पे देखने को मिल जाएगा कमांड प्रॉम्प्ट। तो इसके बाद हम लोग को यहाँ पे क्या प्रेस करना है, तो अब हम लोग को यहाँ पे जो भी चीज़ प्रेस करना है वो आपके स्क्रीन पर डिस्प्ले हो रहा होगा, सिंपली हम लोग को उसे टैप कर देना। तो चलिए टैप करते हैं और देखते हैं क्या होता है। तो हम लोग इसे टैप कर दिया। टैप करने के बाद हम लोग सिंपली इंटर प्रेस करते हैं। जैसे हम लोग इंटर प्रेस करते हैं तो देख सकते हैं यहाँ पे हम लोग का जितना भी डेटा था, जितना भी हिस्ट्री था, वो सब यहाँ पे देखने को मिल जाता है। तो हम लोगों ने देख लिया हिस्ट्री कैसे देखते हैं। अब रही बात कि अब हम लोग इसे कैसे इरेज करेंगे। इरेज करने के लिए हम लोग को क्या टाइप करना होगा, जो चीज़ भी टाइप करना होगा वो आपके स्क्रीन पर डिस्प्ले हो रहा होगा, तो आप लोग वहां से देख सकते हैं। तो चलिए हम लोग इसे टाइप करते हैं, उसके बाद देखते हैं आगे क्या होता है। तो सिंपली हम लोग टाइप कर लिए। टाइप करने के बाद हम लोग इंटर प्रेस करते हैं। तो जैसे हम लोग इंटर प्रेस करते हैं तो यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं यहाँ पे हम लोग को लिखा मिल जाता है successfully flush the DNS resolver cache. तो इस तरह से हम लोग अपने डीएनएस में स्टोर्ड सारे डेटा को फ्लश कर दिए। इस तरह से हम लोग अपने incognito mode के सारे हिस्ट्री को डिलीट कर सकते हैं। तो ये था पहला मेथड। तो चलिए हम लोग चलते हैं दूसरे मेथड पे। दूसरा मेथड हम लोग को देखने को मिलता है अपने ब्राउजर के थ्रू। तो कैसे हम लोग अपने ब्राउजर के थ्रू करते हैं तो वो देख लेते हैं। तो सिंपली हम लोग को ओपन क्या कर लेना है, तो हम लोग को ओपन कर लेना है अपना chrome browser. अगर आप लोग chrome browser यूज़ करते हैं, अगर आप लोग यूज़ करते हैं edge, माइक्रोसॉफ्ट edge, तो अपना माइक्रोसॉफ्ट edge ओपन कर लेंगे। तो चलिए मैं यहाँ पे chrome browser ओपन कर लेता हूँ। हम लोग अपना chrome browser यहाँ पे ओपन कर लिया। ओपन कर लेने के बाद हम लोग को क्या करना है, तो जो चीज़ हम लोग को यहाँ पे सर्च करना है अपने यूआरएल बॉक्स में, वो चीज़ आपको अप, आपके स्क्रीन पे डिस्प्ले हो रहा होगा। सिंपली हम लोग को उसे यहाँ पे टाइप कर देना है। तो हम लोग यहाँ पे टाइप कर दिए हैं। उसके बाद हम लोग इस पे सिंपली क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद आपको इस तरह का एक पेज ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे आपको क्लियर होस्ट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, क्लियर होस्ट कैश। तो हम लोग को सिंपली इस पर क्लिक कर देना। क्लिक करेंगे तो सिंपली हम लोग को यहाँ पे हो जाएगा ये क्लियर। आप जब क्लिक करेंगे तो आपको ऐसा कभी भी नहीं रहेगा कि ये कुछ हुआ, लेकिन यहाँ पे देख सकते हैं जैसे मैं इस पर क्लिक कर रहा हूँ तो ये ब्लिंक करता है। तो सिंपली इस तरह से हम लोग यहाँ पे इसे क्लियर कर सकते हैं। तो चलिए अब देख लेते हैं माइक्रोसॉफ्ट edge पे इसे कैसे हम लोग परफॉर्म करते हैं। तो मैं यहाँ पे अपना माइक्रोसॉफ्ट edge ओपन कर लेता हूँ। तो मैंने यहाँ पे माइक्रोसॉफ्ट edge ओपन कर लिया। तो मैं सिंपली यहाँ पे उसी सेम यूआरएल को यहाँ पे इंटर करता हूँ। इंटर करता हूँ तो देख सकते हैं यहाँ पे मुझे ये सजेस्ट करा edge लगाने के लिए, क्योंकि मैं chrome वाला यूआरएल यहाँ पे पेस्ट किया था।
तो सिंपली मैं इस पर क्लिक करता हूँ, सेम सा पेज यहाँ पे ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे edge लिखा आपको मिलेगा क्योंकि ये edge पे मैं यूज़ कर रहा हूँ। तो सिंपली हम लोग को यहाँ पे भी क्लियर होस्ट कैच पे क्लिक कर देना है। तो इस तरह से हम लोग अपने incognito mode के सारे हिस्ट्री को क्लियर कर सकते हैं। पहला मेथड कमांड प्रॉम्प्ट के थ्रू, तो दूसरा मेथड अपने हर एक ब्राउजर पे जाके स्टेप बाय स्टेप, आप चाहे तो वहां से भी कर सकते हैं, आप चाहे तो यहाँ से भी कर सकते हैं। आई होप आपको ये समझ में आया होगा। अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम हो तो सिंपली कॉमेंट कर सकते हैं, मैं उसको रिजॉल्व करने की कोशिश करूंगा। तो आप लोगों ने देखा किस तरह से हम लोग इसे परफॉर्म करते हैं, किस तरह से हम लोग अपने incognito mode की हिस्ट्री को देखते हैं और किस तरह से हम लोग इसे डिलीट कर सकते हैं। तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक कर दे और इस चैनल को सब्सक्राइब कर दे। Thanks for watching this video.